मल्टीवेरिएट डेटा तो हमने पढ़ लिया। अब दो किस्म का डेटा है जो बहुत ज़्यादा यूटिलाइज किया जाता है, एक को बोलते हैं स्ट्रक्चर्ड डेटा और एक का नाम है अनस्ट्रक्चर्ड डेटा। इन दोनों में फ़र्क देखना बहुत ज़रूरी है। क्यों? क्योंकि हमें जब डेटा की टाइप का पता होगा तब हम कुछ कर सकेंगे, यानी उसका एनालाइज कर सकेंगे। अगर आप डेटा की टाइप्स में ही फंस के रह गए then you can not actually identify कि आपको एनालिसिस कौन सा करना है and how you can actually present a report from that data. तो स्ट्रक्चर्ड डेटा देखते हैं, स्ट्रक्चर्ड डेटा किस किस्म का होता है, फिर हम देखेंगे कि अनस्ट्रक्चर्ड डेटा जो है वो किस किस्म का होता है, and then we can have a look in both structured and unstructured data. Let me share my screen first. यहाँ पे मेरे, मेरी स्क्रीन जो है आपके पास शेयर हो रही होगी। So structured data, structured, structured data versus हम देखेंगे unstructured data versus unstructured data, ठीक है। सो स्ट्रक्चर्ड डेटा जो होता है वो ऐसा डेटा टाइप है हमारे पास जिसके अंदर आपके पास डेटा की एक स्ट्रक्चर होती है, यानी कि डेटा एक स्ट्रक्चर के अंदर आपको नजर आता है। फॉर एग्जाम्पल, आप एक स्कीमा बनाते हैं, यानी कि एक स्कीम बनाते हैं कि जब भी मैंने डेटा कलेक्ट करना है I will put that data into this kind of Excel sheet, कि मैं एक्सेल शीट में अपना डेटा जो है उसे पुट करूंगा एक्सेल के अंदर। या आप अक्सर औकात उसको क्यूरी लैंग्वेज के थ्रू एसक्यूएल की ज़ुबान के अंदर जो है वो डेटा को पुट करते हैं। सो ऐसा डेटा जिसको आप जब एनालाइज करते हैं या मेजर करते हैं, you put that data into a schema और अ क्यूरी और अ डेटाबेस। वो कुछ भी ऐसा हो सकता है जिसमें हर एक रो दूसरे कॉलम को रिप्रेजेंट कर रही हो। फॉर एग्जांपल, अगर ये एरो जो है, ये जो मैंने एरो बनाया, ये वाला एरो सिर्फ अम्मार के डेटा को शो कर रहा है। सो जितना डेटा हर कॉलम में आएगा वो इस एक नाम के साथ लिंक्ड होगा, ठीक है। जैसे कि आप गूगल के जीमेल के आईडी के अंदर लॉगिन करते हैं और बाद में आपका डेटा जो है वो कुकीज़ का और आपके नाम के साथ अटैच हो जाता है, इसी वजह से गूगल आपको प्रिसाइज एडवर्टीजमेंट्स जो है वो भेजता है, उसको हम स्ट्रक्चर डेटा बोलते हैं, ठीक है। इसकी एग्जाम्पल यही है जो मैंने आपको पहले दी, आपका क्यूरी का डेटाबेस यानी कि स्ट्रक्चर क्यूरी लैंग्वेजेस या डेटाबेस टेबल जिनको हम रिलेशनल डेटाबेस बोलते हैं वो भी इसके अंदर आ जाता है, रिलेशनल डेटाबेसेस। एंड इसी के अंदर एक और किस्म का डेटा आता है जिसको हम एक्सेल स्प्रेडशीट्स भी बोलते हैं। एक्सेल की जो शीट्स होती हैं ना, स्प्रेडशीट्स, वो भी इसी डेटा के अंदर आती हैं, एक्सेल शीट्स।
ठीक है, और आप गूगल स्प्रेडशीट्स भी इसी के अंदर देख सकते हैं, यानी कि जो स्प्रेडशीट्स होती हैं, ठीक है, उनको हम इस तरह के स्ट्रक्चर डेटा के अंदर लेके आते हैं। अब सेकंड हमारे पास आता है अनस्ट्रक्चर्ड डेटा, और इन दोनों में फ़र्क करना कभी-कभी बहुत ही मुश्किल हो जाता है, बट वी विल सी कि हम कैसे अनस्ट्रक्चर्ड डेटा को डिफाइन करते हैं। अनस्ट्रक्चर्ड डेटा जो होता है हमारे पास, वो एक ऐसा डेटा होता है that doesn't fill into the, किसके अंदर, आपका जो कन्वेंशनल डेटाबेस की स्कीमा है, यानी कि this does not, does not fit conventional method of storing data. ये उसके अंदर फिट नहीं होगा अनस्ट्रक्चर्ड डेटा, यानी कि आप इसको रोज एंड कॉलम्स के अंदर इस डेटा को ला ही नहीं सकते, ठीक है। ये रोज होती हैं, ऊपर से नीचे कॉलम्स होते हैं, आप इसकी फॉर्म में इसे ला ही नहीं सकते, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये डेटा डिफरेंट किस्म का होता है। और अनस्ट्रक्चर्ड डेटा की जो एग्जाम्पल है हमारे पास, जो इस वक्त बहुत मशहूर है, आपको भी पता है, चैट जीपीटी आप सारे यूज़ करते हैं, इसको बोलते हैं टेक्स्ट फाइल्स का डेटा। टेक्स्ट की फाइल्स जो हैं वो डेटा, यानी कि इंग्लिश लिखी आती है ना, यहाँ से यहाँ पे अगर urdu होगी तो left to right, right to left होगी, इंग्लिश होगी तो left to right, so these kind of things. फिर आपका मल्टीमीडिया का डेटा, ठीक है, और फिर इसी तरीके से आपके वेब पेजेस या कोई भी ऐसा डेटा जो ऑनलाइन पड़ा हुआ है, वेब पेजेस वगैरह का डेटा। ऑब्वियसली टेबुलेटेड डेटा की बात नहीं कर रहे, ये वेब पेजेस पे जो लिखा होता है ना, चीज़ें लिखी होती हैं, फिर यहाँ पे तस्वीर आ गई, फिर चीज़ें टेक्स्ट आ गया, फिर यहाँ पे कोई इमेज आ गई, फिर यहाँ पे कोई इमेज आ गई, साइड पे आपके पास एडवर्टीजमेंट आ गई, समथिंग लाइक दैट, इसको बोलते हैं अनस्ट्रक्चर्ड डेटा। और हमारे पास जो अनस्ट्रक्चर्ड डेटा की टाइप्स हैं वो बहुत ज़्यादा टाइप्स हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर आप गौर करें तो आपके पास अनस्ट्रक्चर्ड डेटा ना सिर्फ इन फॉर्मेट्स के अंदर है जो मैंने अभी आपको बताई, बल्कि इनके अलावा आपके पास ऑडियो का डेटा भी है, ठीक है, आपके पास इमेजेस का डेटा जो है वो भी है, ठीक है, फिर आपके पास there are many other data sets है, फॉर एग्जांपल आपके पास वीडियो का डेटा जो है, ठीक है। हाँ, अब इसका जो डेटा है, यानी कि जो वीडियो एक पड़ी हुई है वो एक अनस्ट्रक्चर्ड डेटा के तौर पे गिनी जाती है अनटिल अनलेस आप उसको मैट्रिक्स के अंदर कन्वर्ट करके कोई स्ट्रक्चर्ड डेटा में करें। सो ये कुछ अनस्ट्रक्चर्ड डेटा की टाइप्स हैं। बट इफ वी सी कि हमारे पास जो अनस्ट्रक्चर्ड डेटा है, ऑडियो का डेटा मसलन ये होगा कि हमारे पास जो रिकॉर्डेड स्पीचेज होती हैं, म्यूज़िक की फाइल्स होती हैं, स्पॉटिफाई आप लगा लें, एप्पल म्यूज़िक लगा लें, उनका जो डेटा है वो म्यूज़िक, ऑडियो या एम पी थ्री या एम पी फोर या वेव फाइल्स, इस तरह की फाइल्स जो हैं जहाँ पे आप देखते होंगे कि ये इस तरीके से ऑडियो की वेव्स जा रही होती हैं, ठीक है। सो इसका जो डेटा है ये बेसिकली ऑडियो में आता है। इमेजेस का डेटा एक पूरी इमेज है, कितने पिक्सल की है, कितने इसके अंदर आर जी बी कलर्स हैं, सो ऑन, बाकी चीज़ें वो इमेज के डेटा के अंदर आती है। वीडियो क्या होती है, ये सीक्वेंस ऑफ इमेज होती है जिसके ऊपर हम अच्छा खासा जो है वो काम करेंगे। इसका मतलब ये हुआ कि आज के दौर में सबसे ज़्यादा डेटा जो है ऑब्वियसली स्ट्रक्चर्ड डेटा तो प्रोड्यूस हो रहा है, क्योंकि जितनी भी इमेजेस आती हैं वो बेसिकली आपके किसी मेटा डेटा के साथ स्टोर होती हैं, ठीक है, मेटा डेटा के साथ। सो वी कैन से कि जो मेटा डेटा आपके पास है वो स्ट्रक्चर्ड डेटा है, लेकिन बजाते खुद जो डेटा ख़ास तौर पे ऑडियो, वीडियो और इमेजेस का डेटा, ये आपके पास कौन सा डेटा होगा, ये आपके पास अनस्ट्रक्चर्ड डेटा होगा। फिर टेक्सचुअल डेटा जो है हमारे पास, ये एक और डेटा की टाइप होती है, ऐसा डेटा जो टेक्स्ट की फॉर्म में हो, यानी कि पीडीएफ बुक्स हो गई आपकी, ठीक है, आपकी ई बुक्स हो गई, आपकी किंडल बुक्स हो गई, कोई भी ऐसा डेटा जो आपके पास टेक्स्ट की फॉर्म में है, ठीक है। सोशल मीडिया की पोस्ट हो गई जो आप रोज़ाना के बेस पे करते होंगे, ठीक है। आपके पास जो आप किसी को कमेंट्स वगैरह करते हैं, कोई ट्वीट करते हैं, कुछ भी आप करते हैं, वो सारे के सारा टेक्सचुअल डेटा होता है, ठीक है। टेक्सचुअल डेटा जो होता है ये बेसिकली आजकल बहुत ज़्यादा मॉनिटर किया जा रहा है क्योंकि ये आपके साथ लिंक है, ठीक है। है ये टेक्स्ट लेकिन है ये आपके नाम के साथ link. So beware whenever you are writing post on social media, ताकि आपको पता रहे कि आप जो काम कर रहे हैं उसके जो नुकसानात हैं वो कितने हो सकते हैं। फिर स्ट्रक्चर्ड अनस्ट्रक्चर्ड का तो आपको पता चल गया। एक और टाइप मैं आपको बताता हूँ which is called semi structured data. Semi structured data, जब भी किसी एक टर्म के साथ सेमी लिखा आ जाता है ना, इसका मतलब यह है कि आधी वो आधी वो, ठीक है, आधा स्ट्रक्चर्ड डेटा और आधा अनस्ट्रक्चर्ड डेटा। इसको बोलते हैं a mix of structured and unstructured data, यानी कि ऐसा डेटा जो मिक्स है दोनों का। अब इसकी एग्जाम्पल कौन सी है अनस्ट्रक्चर्ड और स्ट्रक्चर्ड डेटा की? अ, इसकी एग्जाम्पल हम ले लेते हैं जहां पे हमारे ईमेल्स होते हैं। ईमेल्स जो हैं वो स्ट्रक्चर्ड हेडेड होती है लेकिन बॉडी उनकी अनस्ट्रक्चर्ड होती है, ईमेल्स, ठीक है। ईमेल्स के अंदर आपके पास स्ट्रक्चर्ड हेडर्स होंगे, मतलब ये कि आप लिखते हैं कि कौन-कौन सी चीज़ें यहाँ पे मैंने ऐड की हैं, so on and so forth, CC करते हैं, ईमेल किस किस को करना है, वो लिंक बन जाता है उनका। लेकिन अनस्ट्रक्चर्ड बॉडी होती है, बॉडी के अंदर आप कुछ भी ऐड कर सकते हैं, अटैचमेंट भी ऐड कर सकते हैं, और there are many other things which you can do. इसी तरीके से हमारे पास कुछ और फाइल्स होती हैं लाइक जेसॉन फाइल्स जो बनती हैं, और इस तरीके से और भी जो डेटा होता है हमारे पास। सो बेसिकली हमारे पास जो सेमी स्ट्रक्चर्ड डेटा है ये दोनों का मिक्स होगा, and there are many other types of semi structured data as well. So आपने क्या करना है, जब आपने कभी लाइफ के अंदर स्ट्रक्चर डेटा और अनस्ट्रक्चर्ड डेटा की बात करनी है तो आपको क्लियर होना चाहिए कौन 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 सा डेटा इसके अंदर आता है, and then it will be easier for you to understand कि डेटा को किस तरीके से आपने आगे मूव करना है। अगर आप में से कोई बंदा चैट जीपीटी जैसा एल्गोरिथम बनाना चाहता है, ही शुड नो और she should know कि आपने टेक्सचुअल डेटा पे काम करना है। अगर कंप्यूटर विजन के अंदर जाना चाह रहे हैं तो आपको इमेज और वीडियो के एनालिसिस वगैरह करने पड़ते हैं। ऑडियो के ऊपर मशीन लर्निंग काफ़ी हद तक आगे बढ़ रही है, सो अगर आपने उसमें जाना है so you can work on that one as well. तो लेट्स सी।